Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. And आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं पोस्टर मेकिंग के बारे में कि पोस्टर आखिर में होता क्या है, पोस्टर मेकिंग का उद्देश्य क्या होता है, पोस्टर मेकिंग का हम फॉर्मेट कैसे तैयार करते हैं एंड पोस्टर मेकिंग की कुछ एग्जाम्पल्स। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस तरह के जो पोस्टर है ये कोरोना काल में लगाए गए थे और इन पोस्टर्स को देख करके हमें क्या-क्या जानकारी मिलती है। जैसे हमें मास्क लगाना चाहिए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना चाहिए, सैनिटाइज़र का यूज़ करना चाहिए, स्वच्छता का हमेशा ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा इस तरह के जब पोस्टर को हम देखते हैं तो हमें क्या समझ में आता है, इस तरह के पोस्टर को देख करके हमें ये चीज़ें समझ में आती है कि हमें पानी को बचाना चाहिए, क्योंकि यदि हम पानी को बचाते हैं यानी हम अपने जीवन को बचाते हैं। सेव वाटर सेव लाइफ। इसके अलावा यदि हम बात करें इसे तो हमें ये पता चलती है इस पोस्टर को देख करके कि हमें अपने पर्यावरण की रक्षा करनी चाहिए, हमें वृक्षों को बचाना चाहिए, वृक्षारोपण करना चाहिए ताकि हम अपनी पृथ्वी को, यहाँ की जीव जंतुओं को, मनुष्य को बचा सके। इसके अलावा यदि हम इस पोस्टर को देखते हैं तो हमें ये चीज़ें समझ में आती है कि हमें बेटी बचाना चाहिए, बेटी पढ़ाना चाहिए, ताकि बेटी पढ़ेगी, बेटी बचेगी, तभी तो हमारा देश का उत्थान होगा, हमारे देश का विकास होगा। इसके अलावा कई सारे आप दुकानों में देखे होंगे, होटलों में देखे होंगे, स्कूल्स के आसपास, कोचिंग के आसपास कई सारे पोस्टर्स लगे होते हैं जिसमें ये सारी चीज़ें दिखाई जाती है। ठीक है, तो इस तरह से पोस्टर कैसे तैयार करते हैं, पोस्टर तो बहुत सारी चीज़ें हैं, पोस्टर का कोई एग्जैक्ट फॉर्मेट नहीं होता है, अलग-अलग चीज़ों के लिए, अलग-अलग जगहों के लिए, अलग-अलग टॉपिक्स के लिए अलग-अलग पोस्टर तैयार किए जाते हैं। फिर भी हम एक सिंपल टॉपिक देखेंगे जिसमें से आपके एग्जाम में जो भी चीज़ें आए, जो भी चीज़ें आए, उन चीज़ों को आप इसी फॉर्मेट में बना सके। तो हमने आपके लिए एक फॉर्मेट लेकर के आया हुआ है जिसमें हम देखेंगे कि पोस्टर कैसे बनाए जाते हैं। उससे पहले हम जान लेते हैं कि जो पोस्टर होता है ना, पोस्टर जो होता है वो तीनों, तीनों काम करता है। जैसे नोटिस का भी काम करता है या अवेयरनेस, जैसे हमने कोरोना का जो पोस्टर देखा है उसमें क्या है, उसमें अवेयरनेस दिखाया जा रहा है, है ना। और ये जो नोटिस, नोटिस का भी काम करता है, निर्देश भी देता है। जैसे गवर्नमेंट के द्वारा बड़ा-बड़ा पोस्टर लगाया जाता है तो वो क्या है, वो एक तरह से नोटिस होता है। इसके अलावा जो भी है एडवर्टीजमेंट भी है, जैसे दुकान वाले लगाते हैं, कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले लगाते हैं, या दुकानदार जो भी बड़े-बड़े बिजनेसमैन जब पोस्टर लगाते हैं तो वो किस लिए है, वो एडवर्टीजमेंट को दिखाने के लिए है। और कुछ लोग जो है, कुछ फंक्शन होने वाला है, कुछ प्रोग्राम होने वाला है कहीं पे, तो वहाँ पे कई जगहों पे पोस्टर लगाए जाते हैं, कोई डांस कंपटीशन होने वाला है। तो इस तरह से देखा जाए तो पोस्टर जो होता है ना, वो नोटिस, अवेयरनेस, एडवर्टीजमेंट, इन्विटेशन, इन सारी चीज़ों का एक मिक्स रूप होता है पोस्टर। तो हमने जो फॉर्मेट लाया हुआ है उस फॉर्मेट को हम देख लेते हैं और कैसे और किस तरह से आप बना सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, चाहे कोई भी टॉपिक आए आपके एग्जाम में, सबसे पहले आप एक बॉक्स तैयार करेंगे और इस बॉक्स के अंदर आपको क्या करना है इसके बारे में आप डिस्कस करते हैं। सबसे ऊपर में आपका होगा टाइटल। अब टाइटल क्या होता है, जैसे पर्यावरण के से रिलेटेड बातें हैं तो पर्यावरण आपका टॉपिक होगा, एनवायरनमेंट टॉपिक होगा। कोरोना वायरस से रिलेटेड है तो कोरोना हो गया, एजुकेशन से रिलेटेड रिलेटेड है तो एजुकेशन, बालिका से रिलेटेड है तो बालिका, ठीक है। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, वृक्ष से रिलेटेड है, वृक्षारोपण से रिलेटेड है तो वृक्षारोपण। तो ऐसे ही आपको प्लांटेशन जो भी है टाइटल आपका सबसे मेन में रहेगा। दिवाली से रिलेटेड है तो दिवाली फेस्टिवल। उसके बाद आप लिखेंगे स्लोगन। स्लोगन क्यों? क्योंकि स्लोगन यदि आप लिखते हो तो ये काफ़ी अच्छा लगता है, अट्रैक्टिव लगता है। जैसे हेल्थ से रिलेटेड है तो हेल्थ इज़ वेल्थ, ये एक स्लोगन हो गया। वैसे ही हम स्लोगन सभी देखेंगे कुछ कुछ जो भी टॉपिक्स है उससे रिलेटेड। और इसके अलावा जैसे वाटर से रिलेटेड है तो सेव वाटर सेव लाइफ, इस तरह के आपको क्या करना है, छोटे-छोटे स्लोगन का यूज़ करना है। कम से कम एक स्लोगन आप यूज़ करेंगे। अब इसको क्या है, हमें पोस्टर को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्टिव करना है। पोस्टर का काम क्या होता है, पोस्टर में हम कम से कम वर्ड्स का यूज़ करते हैं, लगभग 50 वर्ड्स का यूज़ करना है, ज़्यादा वर्ड्स यूज़ नहीं करना है, क्योंकि जो भी हम चीज़ें डायग्राम वगैरह बनाते हैं, जो भी चित्र दिखाते हैं, उस चित्र के माध्यम से ही लोगों को समझ में आ जानी चाहिए। यही काम होता है पोस्टर का कि पोस्टर में हम वर्ड्स का बहुत कम यूज़ करते हैं और चित्र है, डायग्राम है, इन चीज़ों का हम ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो टाइटल हो गया, यहाँ पे स्लोगन। अब कुछ कुछ चीज़ें हैं, जैसे दिवाली का फेस्टिवल है तो दिवाली के फेस्टिवल में आप क्या करोगे, दिवाली के फेस्टिवल में इस तरह से आप क्या बनाओगे, दिए बनाओगे। तो ऐसे ही आप क्या करोगे, सजाना है आपको, कैसे भी करके सजाना है। तो ऐसे ही आप जो है ये दिए वगैरह बना दिए। इसके अलावा क्या-क्या चीज़ें बना सकते हैं, जैसे वृक्षारोपण से रिलेटेड है तो आप क्या करोगे, वृक्ष बना दोगे ऐसे, ये अपना पेड़ हो गया और ऐसे ऐसे करके आप सजा दीजिए, तो ये हो गया पेड़। अगर बात आती है पृथ्वी से रिलेटेड, है ना, अपने अर्थ से रिलेटेड, तो आप ऐसा अपनी पृथ्वी बना सकते हो। तो इस तरह से आप जो है बना सकते हो, सजा सकते हो। तो ये हो गया पृथ्वी से रिलेटेड। इसके अलावा और क्या-क्या चीज़ें बना सकते हैं हम, इसके अलावा जैसे एजुकेशन से रिलेटेड है, पुस्तक से रिलेटेड है, तो आप क्या करोगे, इस तरह से आप क्या बना दोगे, पुस्तक बना दोगे। तो ये हो गया आपकी पुस्तक। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, आपको कुछ ना कुछ चित्र बनाना है। यदि आपको लगता है कि कुछ कुछ इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन देना है, कुछ कुछ चीज़ें बनानी है, डिज़ाइन वगैरह बनाना है, तो आप इस तरह से डिज़ाइन भी बना सकते हो, है ना। तो ये हो गया आपको। ऐसे ही आपको क्या करना है, डिज़ाइन वगैरह ये सारी चीज़ें आपको पोस्टर में लीपा पोती आपको करनी है, ताकि आपको क्या करना है, पोस्टर को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाना है। तो आपको जितना अच्छा से अच्छा बनाना आ जाता है, जो भी चित्र बनाना है वैसे आप बना सकते हो। तो ये हो गया आपका चित्र वगैरह, टाइटल, स्लोगन, और इधर आपने बना लिया चित्र। और यहाँ पे आप क्या लिखोगे, पॉइंट्स लिखोगे। अब पॉइंट्स क्या क्या लिखना है, पॉइंट वन, पॉइंट टू करके यहाँ पे point two, point three and point four, five, ऐसे चार पाँच तीन चार पॉइंट्स जो है आपको लिखने हैं। जैसे कि अ, कोरोना वायरस से रिलेटेड है तो कोरोना वायरस से रिलेटेड है तो कुछ कुछ पॉइंट्स आप लिखोगे ना, वेयर इस, वेयर आ मास्क हो गया है ना, follow social distancing, keep clean, इस टाइप से आपको क्या लिखना है, पॉइंट लिखना है। ये डिपेंड करता है आपके टाइटल के ऊपर कि आपका टाइटल कौन सा है। तो ऐसे ही आपको तीन चार पाँच टाइटल जो है ये पॉइंट्स लिख लेने हैं। यहाँ पे आपको कुछ कुछ चित्र बना लेने हैं उससे रिलेटेड, जैसे कोरोना से रिलेटेड है तो कोरोना से रिलेटेड, हमारे अर्थ से रिलेटेड है, पृथ्वी से रिलेटेड है तो पृथ्वी का चित्र वगैरह बना दीजिए, पौधों से रिलेटेड है तो पौधे बना दीजिए, पुस्तक एजुकेशन से रिलेटेड रिलेटेड है तो एजुकेशन का जो है वो चित्र बना देंगे, एजुकेशन इट मीन्स पुस्तक से रिलेटेड हम कुछ कुछ डायग्राम बना देंगे। तो ये हो गया डायग्राम, टाइटल, स्लोगन और जो भी चीज़ें यहाँ पे सजावटी के लिए कुछ कुछ और आप बना सकते हैं। उसके बाद देखिए नीचे में आपको क्या लिखना है, नीचे में आपको लिखना होगा यहाँ पे यदि कोई फंक्शन है, कोई प्रोग्राम आप ऑर्गेनाइज करने वाले उसके लिए पोस्टर है तो क्या करोगे, यहाँ पे आप लिखोगे नीचे में डेट और क्या लिखोगे टाइम और क्या लिखोगे वेन्यू। वेन्यू मीन्स प्लेस, कौन से डेट पे होना है, किस टाइम पे और कौन सी जगह पे, ये सारी चीज़ें आपके मेंशन होने चाहिए। इसके अलावा यदि कोई कंपटीशन है या कोई प्रोग्राम है, ठीक है, तो उसमें अगर फीस वगैरह है तो ऐसे में क्या करोगे, यहाँ पे आप फीस भी आप क्या करोगे, यहाँ पे आप बताओगे कि इसके लिए टिकट इतना रुपया लगेगा। जैसे मूवीज़ वगैरह है तो मूवीज़ के लिए पोस्टर लगा हुआ है तो उसमें क्या रहता है, फीस वगैरह रहता है ना, कितना रुपये फीस लगेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, मेंशन करनी है, date, time, venue and fee. अगर नहीं है तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद नीचे में आप क्या लिखोगे, इश्यूड बाय या ऑर्गेनाइज्ड बाय, किसके द्वारा इश्यू किया गया है या किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया, किया जाना वाला, किया जाने वाला है। तो ये चीज़ें आप इधर आप लिखोगे कि किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही आपको एक सिंपल सा पोस्टर तैयार करना है, चाहे जो भी टॉपिक आए, बस आपको हमेशा याद रखनी है कि टाइटल होगा, स्लोगन होगा, इधर आप चित्र वगैरह बनाओगे उससे रिलेटेड रिलेटेड, और इधर आप पॉइंट वन टू थ्री फोर ऐसा आप चार पॉइंट पाँच पॉइंट लिख सकते हैं, डेट टाइम वेन्यू लिख सकते हैं। उसके बाद अगर फ़ी है तो फ़ी, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद इश्यूड बाय किसके द्वारा किया जा रहा है, ये ऐसे ही आपको बहुत ही सिंपल तरीके से एक पोस्टर तैयार करनी है। उसके बाद हम देख लेते हैं एक एग्जांपल जिसमें हम देखेंगे कि आपके कुछ कुछ स्लोगन्स कैसे और किस तरह से आ सकते हैं, ताकि एग्जाम में अगर आएंगे तो आप क्या करोगे, इन स्लोगन्स का यूज़ कर सकते हो। तो हर एक के लिए मैंने दो दो स्लोगन्स लाए हैं, एक बार देख लेते हैं। जैसे हेल्थ से रिलेटेड है तो eat green be healthy, health is wealth, ये हो गया, काफ़ी पुराना भी है। इन्वायरमेंट से रिलेटेड हो गया, गो ग्रीन ब्रीथ क्लीन, वैसे ही better environment better tomorrow. Education से रिलेटेड है, be educated so that you can change the world, या फिर an educated mind is better than an empty one.
ऐसे ही आप यूज़ कर सकते हो, दो दो है, एक एक को आप कम से कम एक यूज़ कर सकते हैं। वोट एंड डेमोक्रेसी से रिलेटेड है, my vote is my future, be a true citizen and cast your vote. Water से रिलेटेड, रिलेटेड है, never waste even a drop of water, no water no life, no blue no green, ये हो गया। वैसे ही डाउरी यानी दहेज से related, arrest the killers of women and avoid dowry, marry for harmony. तो ऐसे ही आप जो है स्लोगन का यूज़ करेंगे और मैंने कुछ स्लोगन आपके लिए दिए हुए हैं, तो इनमें से जो भी टॉपिक आता है उससे रिलेटेड दो दो स्लोगन्स हैं, उनमें से आप कम से कम एक स्लोगन यूज़ कर सकते हैं पोस्टर मेकिंग के टाइम। अब हम देख लेते हैं एग्जाम्पल कि आपके एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं और आपको कैसे और किस तरह से पोस्टर और तैयार करने हैं। तो ये है, your school is going to organize a Diwali Mela, design a poster to inform the students about it. 50 words, 50 words में आपको क्या करना है, बताना है आपके स्कूल में दिवाली मेला ऑर्गेनाइज किया जाने वाला है और आपको उस पोस्टर के द्वारा एक पोस्टर डिजाइन करना है जिसके द्वारा आप क्या भेज रहे हो, इन्फॉर्मेशन भेज रहे हो, बच्चों को इन्फॉर्म कर रहे हो, नोटिस दे रहे हो। तो जैसा कि हमने शुरू में देखा हुआ था कि पोस्टर इट मीन्स पोस्टर का उद्देश्य कई सारी चीज़ें हो सकती है, चाहे वो अवेयरनेस के लिए हो, चाहे नोटिस के लिए हो, चाहे इन्विटेशन के लिए हो, है ना। तो देख लेते हैं इसका जो फॉर्मेट होगा वो कैसे तैयार होगा, वो कुछ इस तरह से होगा। देखिए सबसे ऊपर में है ग्रैंड दिवाली मेला, ग्रैंड दिवाली मेला। उसके बाद हमने इस, अ, यहाँ पे स्लोगन का यूज़ किया है, celebrate safe Diwali to be healthy wealthy and happy. यहाँ पे हमने डिज़ाइन के लिए यहाँ पे दिवाली है तो दिया लगा दिए, और कई चीज़ें हैं तो और कई चीज़ें लगा सकते हैं। इधर हमने, अ, कुछ कुछ फोटो का यूज़ किया है, इमेज का यूज़ किया है, जैसे क्रैकर्स का हमने यूज़ किया हुआ है यहाँ पे। यहाँ पे हमने पॉइंट्स दिए हैं, देखिए पॉइंट्स के लिए यहाँ पे देखिए कुछ कुछ आप डिज़ाइन ऐस इस टाइप का डिज़ाइन या जो भी आपको अच्छा लगता है इस टाइप का डिज़ाइन आप बना सकते हो। जैसे स्टॉल्स विथ अट्रैक्टिव आइटम्स हो गया, variety of food stalls, games and swings, lucky draw, ऐसा आपको पॉइंट अपने हिसाब से टॉपिक के ऊपर ये डिपेंड करता है, टाइटल के ऊपर डिपेंड करता है, आप पॉइंट बना सकते हो। उसके बाद यहाँ पे, आ, लिखा हुआ है, आ, क्या लिखा है यहाँ पे, डेट टाइम एंड वेन्यू लिखा हुआ है, at school ground on twenty fifth October, इस तरह से टाइम दिया है। एंट्री, एंट्री के लिए यहाँ पे टिकट है, फीस दिया हुआ है, तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है। उसके बाद ऑर्गेनाइज्ड बाय या इश्यूड बाय, किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है या किसके द्वारा ये चीज़ें जारी की जा रही है, तो ये आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, पोस्टर तैयार करना है। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। You are a fitness trainer in a health club, design a poster in not more than 50 words to emphasize the importance of exercise in maintaining mental and physical fitness. You are Ram. यहाँ पे नाम भी दिया हुआ है तो इसके अकॉर्डिंग आप नाम लिख देंगे।
तो ऐसे ही आपको क्या करना है, एक तैयार करना है पोस्टर कि आपको कहा जा रहा है कि आप एक फिटनेस ट्रेनर हो और आपको क्या करना है, पोस्टर तैयार करना है। तो पोस्टर आप कैसे तैयार करेंगे, इस तरह से आप पोस्टर तैयार करेंगे। यहाँ पे टाइटल हो जाएगा the importance of exercise, exercise का इंपॉर्टेंस क्या है। फिर यहाँ पे हमने स्लोगन लगा दिया work hard to become strong, इस तरह से। यहाँ पे हमने डिज़ाइन के लिए कुछ कुछ चीज़ें बना दी है, यहाँ पे वेलनेस लिख दिया, वहाँ पे फिटनेस लिख दिया, ताकि ये अट्रैक्टिव लगे, क्योंकि पोस्टर का मकसद ही है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट करे और कम से कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा चित्रों के माध्यम से लोगों को संदेश दे, लोगों को सूचना भेजे, इंफॉर्मेशन भेजे, अवेयरनेस भेजे या एडवर्टीजमेंट करे, ठीक है। तो यही उद्देश्य होता है पोस्टर का। उसके बाद यहाँ पे हमने टॉपिक लिख दिए, control weight, increase metabolism, increase self esteem, tone, tones muscles, relief stress, ऐसा। तो इस तरह से हमने पॉइंट लिखे। यहाँ पे हमने कुछ चित्र बना दिया है एक्सरसाइज का। उसके बाद इधर हमने लिख दिया exercise helps us to achieve physical and mental health. यहाँ पे हमने कुछ चीज़ें और जानकारी दे दी, अगर हमें अच्छा लगा, पॉइंट अच्छा लगा तो। उसके बाद हमने यहाँ पे लिखा डेट, टाइम एंड वेन्यू। यहाँ पे फीस नहीं है, फ्री का है तो फ्री का है तो उसके लिए हमने यहाँ पे कोई फ़ी वगैरह नहीं लिखा हुआ है। उसके बाद इश्यूड बाय, किसके द्वारा इश्यू किया गया, राम के द्वारा, यहाँ पे उनका मोबाइल नंबर। तो इस तरह से हम जो है पोस्टर को बहुत ही ईजी वे में तैयार कर सकते हैं। एग्जाम में कोई भी पोस्टर आए आपको ऐसे ही आपको क्या करना है, बनाना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आपको छोटा सा बनाना है, यही चीज़ें ध्यान रखनी है। टाइटल, एक आध ठो स्लोगन, कुछ कुछ डिज़ाइन, फोटो, चित्र वगैरह, इमेज वगैरह आपको ड्राइंग करना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ कुछ पॉइंट्स, यहाँ पे आपको डेट, टाइम, वेन्यू, फीस दिया है तो लिखो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद यहाँ पे इश्यूड बाय उनका नाम लिख देना है। तो ऐसे ही आपको पोस्टर तैयार करने हैं। आई होप कि आपको पोस्टर मेकिंग काफ़ी अच्छे से समझ आया होगा। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।